नमस्कार प्रियविद्यारतियों आपको पता ही है हमारे इस चैनल पर महत्तोपून प्रशन जो किसी भी प्रतियोगिता परिक्षा के लिए बहुत उप्योगी साबित हो सकते हैं उनकी सीरीज चल रही है हम कोशिश करते हैं कि प्रति वीडियो आपको कम से कम 15-20 प्रशन इस हिंदी साइत्य और व्याकरन गुरु चैनल पर हम आज के महत्यपून प्रशन करते हैं प्रथम प्रशन है आचारय शुक्ल ने किस उपन्यास को कावे कोटी का उपन्यास कहा है तो वो उपन्यास है राधा कांथ राधा कांथ रघुवीर सहाए गरंथावली कितने खंडों में विभक्त है अगर आपको याद हो तो पिछले वीडियों में हमने अलग-अलग ग्रंथावली अलग-अलग रचनाकारों के कितने रचनाओं के कितने खंड हैं ये सब किया था जैसे कि बच्चंग जी की आत्मकथा के कितने खंड हैं तो वो भी हमने किये थे तो अगर आपको इसके बारे में कुछ पूछना है तो आप कमेंड करके मुझसे पूछ सकते हैं आईए अब अगला प्रशन करते हैं Fort William College की स्थापना कब हुई Fort William College की स्थापना अठारा सो ये इस तरह से याद कर लीजिए कि कभी भूले ही नहीं बहुत जरूरी प्रशन है तो Fort William College अठारा सो में स्थापन अगला प्रशन है बेकसी का मजार के रचनकार कौन है बेकसी का मजार एक प्रसिद उपन्यास है और इसके रचनकार है प्रताप नरायन श्रीवास्तव जी कहानी महाशुद्र के लिखा कौन है महाशुद्र कहानी जो है इतनी प्रसिद रही कि उसके बाद से इस प्रकार की कहानियों का एक सीरिज सी आने लगी थी मोहंदास नयमिश्राई ये कहानी है मोहंदास नयमिश्राई अगला है खुद को उर्दू और हिंदी का दो आब कहने वाले कवी कौन है ये प्रसिद नाम में भी आ जाता है बहुत जादा प्रसिद प्रशन है इस पर पूरा ध्यान देजिएगा वो हैं शमशेर बहादुर जी गाथा या गाहा कहने से किस लोग प्रक्चलित का वे भाशा का बोध होता है गाथा या गाहा कहने से हमें प्राकृत का बोध होता है नेक्स प्रेशन है बर्वई रमायन के कितने में कितने बर्वई हैं तो 6,9 उनहेतर बर्वई हैं और ये इनकी रमायन रामचरित मानस के समान उतनी प्रसिद नहीं रही लेकिन फिर भी छोटे के होने के कारण बहुत से लोग इसे पढ़ते हैं खड़ी बोली का अर्भी फार्सी रूप क्या है वो है उर्दू भाशा उर्दू भाशा हिंदी की खड़ी बोली का उर्दू फार्सी रूप है अर्भी फार्सी रूप है अगला प्रशन है प्रसाद के किस रचना का कथानक महा भारत पर अधारित है प्रसाद जी के जादातर जो नाटक है वो मौर्य वन्ज से प्रभावित रहे हैं लेकिन महा भारत से प्रभावित जो उनकी रचना है वो है सज्जन अगला प्रशन है दो आप किस विधा की रचना है दो आप है निबन संग्र है अब मेरा आप से प्रशन है प्लीज मुझे कमेंट कीजिए और बताईए कि दो आप निबन संग्र है किसका है आपको आता है तो अच्छी बात है वरना अगले वीडियो में मैं यह आपको बता द पदावलियों को जीव और परमात्मा के संबंद का रूपक माना है वो है आनंद कुमार स्वामी प्रशन दोबारा देख लें किस समिक्षक ने विद्यापति की पदावलियों को जीव और परमात्मा के संबंद का रूपक माना है वो है आनंद कुमार स्वामी सिंधी भाशा क अब भरंश की ब्राचड से सिंधी, खस से पहाड़ी माना गया है सब्रस के रचनाकार कौन है, वो है मुल्ला वजही सब्रस के रचनाकार है मुल्ला वजही तो प्रियमिद्यार्थियों आज के लिए इतने ही अगली बार मिलेंगे कुछ और नए महत्वपुन प्रिशनों के साथ और प्लीज इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवान